नमस्कार दोस्तों, Knowledge Grip में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, samsung ने अपनी galaxy M series का m21 launch कर दिया है। तो आज मैं इसकी unboxing करने वाला हूं, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बनी रहेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, जो मेरे पास अभी जो वेरिएंट है वो है मिडनाइट ब्लू कलर में, जिसकी रैम है चार जी बी और स्टोरेज है सिक्सटी फोर जी बी। तो दोस्तों, अगर मैं प्राइस की बात करूं, जो यहाँ पे जो प्राइस दिया गया है वो सही नहीं दिया गया है। तो प्राइस की बात मैं वीडियो के लास्ट में करूंगा, तो वीडियो में ज़रूर बने रहेगा। तो मैं दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए करता हूँ सील को ब्रेक और करते हैं अनबॉक्स और हटाते हैं इसकी लिड को और देखते हैं बीच में हमको क्या मिलता है। दोस्तों, यहाँ पे हमें मिलता है एक सेक्शन samsung की ब्रांडिंग के साथ और पीछे हमें सिम इजेक्शन टूल दिया गया है। और देखते हैं इस सेक्शन के बीच में हमें क्या मिलता है। यहाँ पे हाँ जी हाँ, कुछ पेपर वर्क दिया गया है, क्विक स्टार्ट गाइड दी गई है। तो दोस्तों, यहाँ पे नीचे हमें दिया गया है हमारा ये मेन smartphone, बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लू कलर के साथ। तो दोस्तों, अगर हम देखते हैं नीचे तो यहाँ पे हमारे पास आता है samsung की तरफ से आने वाला एक वाइट कलर में 15 आउटपुट वाला एक फास्ट चार्जर और इसी के साथ हमें मिलता है बॉक्स में एक टाइप सी केबल। तो दोस्तों, जल्दी से रिमूव करते हैं इसकी प्लास्टिक की प्रोटेक्शन को और जानते हैं इस फ़ोन की कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में और कुछ और डिटेल्स के बारे में भी। इसी फ़ोन के अगर हम राइट साइड की बात करें तो यहाँ में हमें दिया गया है ऑन ऑफ का बटन और उसी के साथ ऊपर दिया गया है वॉल्यूम रॉकर। अगर हम ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पे हमें दिया गया है सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए। तो दोस्तों, अगर नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पे हमें मिलता है एक स्पीकर ग्रिल, एक प्राइमरी माइक्रोफोन, एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट और एक हेडफोन जैक। इसी के साथ अगर हम बात करें लेफ्ट साइड की तो यहाँ पे बिल्कुल क्लीन लेफ्ट साइड मिलती है और हमें मिलता है एक सिम कार्ड ट्रे जो कि आता है ट्रिपल स्लॉट के साथ, जो कि है बहुत ही बढ़िया बात। तो दोस्तों, अगर हम पीछे की बात करें तो यहाँ हमें मिलता है एक फिंगरप्रिंट स्कैनर। अगर camera की बात करें तो यहाँ हमें मिलता है 48 मेगापिक्सल के ट्रिपल रेयर camera सेटअप के साथ में, जहां पे दोस्तों सबसे पहले हमें मिलता है 48 मेगापिक्सल का मेन camera, उसके बाद हमें मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल camera और थर्ड में हमें मिलता है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ के लिए। साथ ही में हमें मिलती है एक एलईडी फ्लैश और हम पीछे की बात करें तो यहाँ मिलती है हमें प्लास्टिक की बॉडी। तो दोस्तों, जल्दी से कर लेते हैं अब इसको स्टार्ट और जानते हैं इसके कुछ features के बारे में। तो दोस्तों, अगर हम फ्रंट साइड की बात करें तो यहाँ पे हमें samsung प्रोवाइड करता है 6.4 इंचेस का super AMOLED infinity U display. जैसा कि आप सब जानते हैं samsung का सुपर एमोलेड स्क्रीन बहुत अच्छा स्क्रीन क्वालिटी प्रोवाइड करता है। तो अगर हम यहाँ बात करें स्क्रीन की प्रोटेक्शन की तो यहाँ पे हमें मिलता है प्रोटेक्शन कोरोना गोरिल्ला ग्लास 3 का। दोस्तों, वहीं पे अगर हम बात करें इन्फिनिटी यू डिस्प्ले की तो यहाँ पे हमें इसी के साथ मिलता है एक 20 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी camera. तो दोस्तों, यहाँ पे अब हम बात करेंगे कुछ फ़ोन की डिटेल्स के बारे में। जाते हैं फ़ोन की सेटिंग पे, यहाँ पे हमें पता चलता है कि ये ऑपरेट कर रहा है वन you I version 2 पे।
जो कि बेस्ड है लेटेस्ट एंड्रॉयड 10 पे। तो दोस्तों साथ ही में हमें मिलता है samsung की तरफ से आने वाला Exynos 9611 octa core processor, जो कि बना है 10 नैनोमीटर के साथ में Mali G seventy two M P three G P U. तो परफॉर्मेंस हमें काफ़ी अच्छी मिल जाएगी यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ हमें मिलते हैं दो अलग अलग वेरिएंट्स, जहाँ पे आपके बेस वेरिएंट में मिलेगा फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज, और एक मिलेगा सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ में। यहाँ पे जो दोस्तों मेरे पास वेरिएंट है वो है चार जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाला। अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो चार जी बी रैम आपको मिल जाएगा चौदह हज़ार के आसपास और छः जी बी रैम वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा सोलह हज़ार के आसपास में। यहाँ पे अगर दोस्तों हम बैटरी की बात करें तो इसी फ़ोन में हमें मिल जाती है छः हज़ार एम एच की एक monster battery. जी हाँ दोस्तों, samsung इस बार हमें छः हज़ार एम एच की monster battery प्रोवाइड कर रहा है, जहाँ पे हमें मिलेगा बहुत ही ज़्यादा प्लेबैक टाइम। यहाँ पे अगर हम दोस्तों बात करते हैं कैमरा की, तो यहाँ पे हमें मिल जाते हैं बहुत सारे मोड्स फोटो क्लिक करने के लिए और वीडियो शूटिंग के लिए। वीडियो में हमें सुपर स्टडी मोड का ऑप्शन भी मिलता है, जो कि है बहुत बढ़िया बात। इसी के साथ अभी जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, जो मैंने कुछ फोटोज क्लिक की हैं फ्रंट और रेयर कैमरा से, तो आप बताइए दोस्तों क्या कहना है इन पिक्स का जो मैंने क्लिक की हैं अलग-अलग कैमरा मोड्स में इसी फ़ोन के फ्रंट और रेयर कैमरा से। दोस्तों अगर हम बात करें इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर की, तो यह हमें मिलता है बहुत ही फास्ट और एक्यूरेट, बड़े आराम से ओपन कर देता है फ़ोन को, और जो स्पीड है वो भी बहुत ही बढ़िया है। यहीं पे अगर हम दोस्तों बात करें इसके फेस अनलॉक की, तो वो भी बहुत ही बड़े आराम से हो जाता है अनलॉक, कोई परेशानी नहीं आने वाली आपको फेस अनलॉक को लेकर। तो दोस्तों यही है कुछ कहानी samsung के m21 smartphone की, जहां पे हमें और भी बहुत सारे features मिल जाते हैं इसी smartphone में, जैसे कि डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिल जाता है हेडफोन्स के थ्रू, और वाइड वाइन एल वन का भी सपोर्ट हमें मिल जाता है। तो दोस्तों ये थी सारी कहानी samsung के galaxy M21 की। तो आप बताएं क्या कहना है आपका इस फोन को लेकर। लास्ट में यही कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।